तो आज हम discuss करेंगे आपका C. Archin का developmental biology, तो ये किस view से important है, ये आपका आज का हो गया part 1 and this is important from CSIR net point of view, तो आज हम जो discuss करेंगे, वो हम C. Archin developmental biology discuss करेंगे, जो कि CSIR net के लिए बहुत important है, और basically कौन से unit से है, ये है आपका developmental biology से, तो let's proceed. सबसे पहले C. Archin होता क्या है, तो C. Archin के अगर हम बात करते हैं, ये basically आपका phylum Echinodermata से belong करते हैं, ये एक spiny water animal होते हैं, मतलब ये जो है आपका, ये एक aquatic organism होता है, इसमें आप देख सकते हूँ, पुरा spines निकले वे हैं, तो इसको हम बोलते हैं क्या C. Archin, तो ये कौन से phylum स करता है, आपका Echinoderm से, जो के बहुत important है, next, आज इस class में हम discuss करेंगे about sperm and egg के बारे में, in our next class, हम discuss करेंगे आपके fertilization के बारे में, right, तो अगर हम बात करते हैं, sperm, sperm C. Archin के sperm के बारे में, अगर मैं बात करते हूँ, जो sperms है C. Archin का, वो कुछ ऐसे दिखते हैं, अगरे में, let me draw here, और अगरे में दाइग्राम भी रखा हैं, next slide में, but to make it more clear, यह कुछ इस तरह के दिखते हैं, इसको हम बोलते हैं क्या, this part we call it head, middle piece, tape, और इहां पर आपका क्या होता है, इहां present होता है आपका, यह होता है आपका nucleus, इस part को basically हम बोलते हैं neck, और इहां आपका होता क्या है, neck में आपका present होता है क्या, centriol, और इहां पर present होता है आपका mitochondria, मैं यहां leveling करती हूँ, यहां present होता है, यह क्या है, यह है आपका centriol, और यह है आपका mitochondria, यह वाले जो part है, head के इस part को हम बोलते हैं, क्या हम बोलते हैं, इसको acrosome, और यह जो acrosome होता है, basically वो कहां से derived होके आता है, वो आपका derived होता है, गौलगी body से, गौलगी body से वो derived होके आता है, यह question पूछ चुका है already, उसके बाद जो cell body, collar, neck, tail, right, अभी हम diagram देखेंगे आपका, यह हो गया diagram, अगर आप ध्यान से देखोगे, तो इस part को हम क्या बोलते हैं, इस part को हम बोलते हैं, क्या acrosome, right, यह हो गया आपका nucleus, यह क्या हो गया, यह हो गया आपका cell mangro, this is centriol, this is mitochondria, right, यह हो गया middle face, neck, head, tail, and face, right, तो यह आपका हो गया proper diagram, sperm का, किसका हो गया आपका, यह हो गया आपका sperm का, अब यहाँ पर important वाली बात जो है, वो क्या है, वो है acrosome, क्यों जो acrosome होता है, जो sperm में जो acrosome present होता है, वो basically कहां से derived हुआ होता है, यह आपका derived होता है, यह आपका polys या फिर आप बोल सकते हो, गोल की apparatus से यह derived हुआ होता है, right, इसका इहाँ पर जो acrosome होता है, इसके tips में, क्या होता है, hydrolytic enzymes present होते हैं, hydrolytic enzymes present होते हैं, जो कि आपके fertilization में help करते हैं, right, तो x में basically acrosome basically कहां से derived होता है, वो होता है आपका bulky bodies, या फिर आप bulky apparatus भी बोल सकते हो, यह आपका इहाँ पर क्या present होता है, यहाँ पर present होता है, आपका hydrolytic enzymes, right, और जो acrosomes होते हैं, basically इहाँ पर एक आपका ligand present होता है, या फिर आप बोल सकते हो, ligand present होता है, जिसको हम बोल और यह जो लाइगन और रेसेप्टर का रिक होता है यह भहँत स्पेसर स्पिछक होता है तो अगर हम ऐकरोसोME की बात करता है बेसिकली यह आपका कहां से डराइब होता है यह आपका गोलगी बॉटी से डराइब होता है गोलगी बोड़ी से derived होता है यह आपका present पहां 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 होता है यह आपका sperm में present होता है और यहां present क्या होता है यहां present होता है आपका hydrolytic enzymes और इसका जो receptor होता है उसको हां बोलते है sorry binding जो होता है यह आपका ligand होता है जो कि receptor से bind करता है और यह receptor कहां present होता है यह present होता है एक के membrane में अब दिखेंगे तो आप देखलो acrosome has a binding protein या फिर आप इसको ligand भी बोल सकते हो या फिर आप ligand भी बोल सकते हो acrosome contains hydrolytic enzymes which help in the process of fertilization right okay so next हम बात करेंगे eggs सियाचिन का जो egg है वो कैसा दिखता है this is the structure of egg यहां आपका present रहता है jelly coat jelly coat का का काम क्या होता है jelly coat basically यहां पे आपका यह एक peptide release करते हैं जो jelly coat होता है यह आपका एक peptide को release करते हैं जो के आपका 14 amino acids का होता है इसको हम बोलते हैं resect इसको हम क्या बोलते हैं हम बोलते हैं resect protein जली कोट के बाद यह जो होते हैं इसको हम बोलते हैं vitalin membrane और इस vitalin membrane में जो वो binding protein था या binding ligand था उसका receptors present होते हैं और उस receptor को हम क्या बोलते हैं EBR1 मतलब एक binding receptor 1 and this is what we call plasma membrane and इहां पर यह कुछ circular structure होते हैं इसको हम cortical granules बोलते हैं और यह भी आपका कहां से derived हुआ होता है यह भी आपका गौलगी apparatus या फिर आप बोल सकते हो गौलगी bodies से क्या होता है यह derived हुआ होता है is this clear तो अभी हमने देखा sperm and egg के बारे में तो अभी important point जो sperm का है एक का है वो क्या है जो vitaline membrane होता है वहाँ पे receptor present होता है जिसको हम बोलते हैं EBR1 egg binding receptor 1 और जो egg का jelly होता है वो release करते हैं क्या वो release करते हैं आपका resect protein यह protein क्या है यह protein अपका 14 amino acid से बनता है और इसका काम क्या है यह chemo attractant की तरह काम करते है chemo attractant मतलब क्या मान दो इहां पे यह अगर water है आपका मान दो यह अपका पूरा वार क्यूंकि यह aquatic organism है तो यह water हो गया तो इहां पे अगर sperm release हुआ है और इहां पे अगर egg release हुआ है तो यह sperm कहीं में move on हो सकता है तो इस sperm को इस एक की तरफ attract करने के लिए एक chemical secret करते हैं कौन एक जिसको हम बोलते है क्या उसे chemical को हम बोलते है है reset यह reset क्या करते हैं यह sperm को attract करते हैं क्या करते हैं इसका काम attract sperm यह आपका sperm को attract करते हैं और process को fertilization process को enhance करते हैं in fact sperm के mortality को भी यह बढ़ाता है अगर हम fertilization के बारे में बात करते हैं तो जो fertilization होता है सिवाचिन का वो बेसी के लिए external fertilization होता है मतलब cell के body से बाहर होता है इनका fertilization male and female and जो कि आपका जाएको 2N को form करता है अगर मैं आज का जो मैंने topic discuss किया उसके अगर मैं summary के बात करो आज हमने क्या क्या देखा अज आज हमने क्या क्या देखा हमने देखा sea अर्चिन के बारे में देखा हमने क्या देखा आज हमने ये देखा कि जो ये आपका एक spiny animal होता है spiny aquatic organism होता है और यह आपका कौन सा phylum से बिलॉंग करते है यह आपके phylum echinodermata से बिलॉंग करते है यह तो आप लिख सकते हो echinoderms यह आपका echinoderms से बिलॉंग करता है तो अगर हम egg और sperm के बारे में बात करते है से अर्चिन के sperm के बारे में बात करते है अगर हम से अर्चिन के sperm के बारे में बात करते है तो sperm में basically होता क्या है यह हो गया आपका sperm यह हो गया आपका sperm इस पार्ट को हम क्या बोलते है इस पार्ट को हम बोलते है head, इसको हम बोलते है middle piece, इसको हम बोलते है middle piece and इसको हम बोलते है क्या, ते, अब जो ये head होता है, इहां आपका present होता है क्या, इस head में आपका present होता है nucleus, ये हो गया centrior, इहां पे हो गया आपका mitochondria, तो इसको मैं अगर leveling करूँ, तो इसको हम क्या बोलेंगे, this part we call it यह क्या है यह है आपका nucleus and यह क्या है यह है आपका centriol right and this part we call it mitochondria clear and यह वाला जो part है इसको हम बोलते हैं neck clear और यह हो गया आपका sperm और इहां present होता है सबसे important चीज क्या है sperm के जो tip होता है इसमें present होता है क्या इसमें आपका present होता है acrosome right और जो यह acrosome होता है important point क्या है important point है आपका acrosome क्यों important है क्योंकि यह acrosome जो होता है यह आपका derived हुआ होता है किससे गॉलगी body से यह आपका derived होता है और apart from this जो acrosome होता है इसमें एक protein present रहते हैं, या फिर आप बोल सकते हैं, इसमें एक ligand present रहते हैं, जुसको हम बोलते हैं कि आप binding protein, जो कि किस से bind करता है, जो कि egg के receptor के साथ bind करता है, थार्ड पॉइंट क्या है, यह जो polymerism होता है, इसमें आपका hydrolytic enzymes present होते हैं, जो कि क्या करते हैं यह hydrolytic enzymes का काम क्या है यह आपका fertilization के process में help करता है कैसे करते हैं वो हम अगले class में देखेंगे तो यह हो गया C-archin का sperm के बारे में अब हम थोड़ा सा discuss करते हैं C-archin के egg के बारे में अभी हम discuss करते हैं क्या C-archin के egg के बारे में एग में basically होता क्या है अगर मैं egg की बाद करूँ तो कुछ इस तरह से दिखता है यह पिंधुः इसस दिखता है और आपके कुछ ऐसे छोटे-छोटे चीज प्रिसंट होते है तो यहाँ ये वाला जो होता है basically इसको हम बोलते हैं क्या इसको हम बोलते हैं एग जली इसका काम क्या होता है भाई इसका काम ये होता है कि ये करता क्या है ये आपका एक पेप्टाइट को 14 अमाइनो एसिद का एक पेप्टाइट को फॉर्म करते हैं जिसको हम बोलते हैं क्या जिसको हम बोलते हैं रिसाक्ट प्रोटीन और इसका रिसाक्ट प्रोटीन का काम basically क्या है यह काम करता है आपका chemo attractant की तरह मतलब यह sperm को attract करते हैं यह क्या करते हैं यह chemo attractant की तरह काम करते हैं इसका काम क्या है इसका काम है to attract sperm sperm को यह attract करता है next आपका क्या present है next आपका इस वाले पर्ड को हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे vitalin membrane. इसको हम बोलेंगे क्या? Vitalin membrane. अब यह जो vitalin membrane होता है, इसमें आपका present होता है? इसमें आपका present होता है एक receptor जिसको हम बोलते हैं EVR1. EBR1 का मतलब क्या है, इसका मतलब है egg binding receptor, क्या है egg binding receptor, ये basically किसके साथ bind करता है, ये bind करते हैं आपका, किसके साथ, ये bind करता है, binding के साथ, binds with binding protein present in the sperm, ये जो reaction होता है, ये आपका species specific reaction होता है, clear, and उसके बाद इहाँ पर क्या होता है, ये जो छोटे छोटे कुछ present है, ये आपका present हो गया plasma membrane,àoद ये जो छोटे छोटे शोटे circular structures है, इसको हम बोलते है, बोलते है, cotic granules, क्या बोलते हैं, cotic granules, अब ये जो cotic granules होता है, ये आपका कहां से यह cortical val Alan's form होता है ये भी आपका form होता है C альном apologies, ये भी आपका says form होता है ये form होता है आपका बहूंता अगर आसा ए अगर मैं fertilization के बारे में बात करूँ ज tom का fertilization होता है किसका C. AlchynS image, ये fertilizer कैसा होता है यह fertilization होता है आपका external external का मतलब क्या होता है external fertilization होता है external का मतलब क्या हो है यह मादलो आपका water है यहाँ पे sperm भी present होगा यहाँ पे आपका egg भी present होगा अब यह egg क्या करेगा sperm को attract करने के लिए एक chemical release करेगा एक peptide release करेगा उस peptide को हम बोलते है resect और यह resect क्या करते है यह आपका sperm को attract करते है so that sperm can move towards the egg and इनका fertilization हो जाए clear everyone yes अब इहां पर क्या होता है आपका sperm में आपका एक binding protein होता है जो कि आपका bind करते है किस के साथ EBR1 के साथ यह EBR1 क्या है यह present binding कहा present होता है binding present होता है आपका sperm में और EBR1 present होता है egg में यह बिल्कुल आपका specific होता है अब हम अगले class में हम इसका fertilization का जो process है वो हम detail में देखेंगे next class में in case अगर आपका कोई doubt है या फिर कुछ queries है तो आप मुझे comment section में लिख सकते है apart from this मेरा description box में मेरा mail id दिया रहेगा वहां भी आप mail कर सकते हो right thank you so much students for joining the session